नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Study With Dhananjay Mishra पर। दोस्तों, जैसा कि आप सभी के संज्ञान में है कि कल UPPCL का संयुक्त मीटिंग था, जिसमें निर्णय लेना था कि आगामी भविष्य में परीक्षा कौन कराएगा। तो इसके संदर्भ में महत्वपूर्ण अपडेट है, इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। इससे पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिएगा तथा बेल आइकन को अवश्य दबा लीजिएगा। तो आइए अविलंब चर्चा को प्रारंभ करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि UPPCL का ये कंबाइंड जो है कि मीटिंग था कल के तिथि में, जिसमें अवधेश कुमार पटेल सर के द्वारा भी ये प्रस्ताव रखा गया था और जो अधिकारी हैं उनके संज्ञान में लाया गया था, उनके माध्यम से मुख्यमंत्री के भी संज्ञान में लाने के लिए आश्वासित किया गया है। तो जो विद्युत सेवा आयोग के प्रतिनिधित्वकर्ता थे वो गए थे इस बात को कहने के लिए कि जो UPPCL का, वो चाहे किसी भी वर्ग का एग्जाम हो, एई हो, जेई हो, tg2 हो या अदर पोस्ट हो जो नॉन टेक्निकल कैटेगरी के हैं, वो सबका एग्जाम विद्युत सेवा आयोग कराने में सक्षम है और विद्युत सेवा आयोग ही कराएगा। लेकिन उनको सुना नहीं गया। जो सीनियर आईएएस ऑफिसर हैं जो मीटिंग में सरकार की तरफ से प्रतिभाग कर रहे थे, उनके द्वारा रोक दिया गया। तो विद्युत सेवा आयोग के जो प्रतिनिधि थे वो अपनी बात को कहने में सक्षम नहीं रहे। ये तय है कि विद्युत सेवा आयोग छात्रों के मुद्दों पर छात्रों के साथ है और वो चाहता है विद्युत सेवा आयोग खुद कि UPPCL का परीक्षा कराए जो भी भर्ती होती है। तो एक ये है कि अगर आप लोग मुख्यमंत्री से मिल लेते हैं, बृहस्पतिवार को ये तिथि निर्धारित किया गया है दिन, और सुबह आठ बजे अगर आप लोग अधिक से अधिक संख्या में, जो लोग लखनऊ हैं वो तो ज़रूर पहुँचें सीएम आवास पे सुबह आठ बजे बृहस्पतिवार को, ताकि अपनी मांग को मुख्यमंत्री के समक्ष रख सकें। और विद्युत सेवा आयोग खुद चाह रहा है कि नहीं वो UPPCL की भर्ती को संपन्न करे, कराए। तो अगर आप लोग साथ देते हैं तो ज़रूर इसमें सफलता मिल सकती है। बहुत बहुत धन्यवाद।